दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं कि Mobile ka photo computer mein kaise dalen। अगर आपने जो है अपने मोबाइल फ़ोन में अपनी खुद की फ़ोटो खींची है या फिर कोई भी फ़ोटो है आपके मोबाइल फ़ोन में और आप जो है उसे अपने कंप्यूटर में भेजना चाहते हैं, कंप्यूटर में डालना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। अगर आपको ये विडियो पसंद आएगा तो LIKE, SHARE, SUBSCRIBE कर दीजिएगा।
इसके लिए दोस्तों आपको इस तरीके से एक डेटा केबल की ज़रूरत पड़ने वाली है और ये डेटा केबल लगभग सभी लोगों के पास होता है जिससे आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये वही डेटा केबल है जिससे हम अपने मोबाइल फ़ोन को चार्ज करते हैं।
इस डेटा केबल का एक हिस्सा जो है आपको अपने सीपीयू में इस तरीके से यूएसबी पोर्ट बना होगा, उसी में जो है बस इस तरीके से लगा देना है और कुछ नहीं करना है। इसके बाद जो है डेटा केबल का जो दूसरा हिस्सा है, जहां पर आप अपने मोबाइल में चार्जर को प्लग करते हैं, ठीक वहीं पर आपको लगा देना है। इसके बाद जो है आपका मोबाइल फ़ोन आपके कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो जाएगा। अगर नहीं कनेक्ट होता है तो आपको एक छोटा सा काम करना है। ऊपर से जब आप इस तरीके से स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको ट्रांसफ़र फाइल लिखा हुआ इस तरीके से मिलेगा। आपको जो है इसी पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ट्रांसफ़र फाइल ये जो लिखा हुआ है इसी पर टिक रहना चाहिए, तभी आपका फ़ोन आपके कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होगा।
किसी किसी फ़ोन में क्या होगा कि जैसे ही आप डेटा केबल को अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करेंगे तो तुरंत जो है आपको स्क्रीन पर इस तरीके से मैसेज मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपको दूसरा ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसमें लिखा है ट्रांसफ़र फाइल, वहीं पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपका मोबाइल फ़ोन जो है आपके कंप्यूटर के साथ इस तरीके से जो है कनेक्ट हो जाएगा। अब आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन में जो भी स्टोरेज है उसको अपने कंप्यूटर में ही इस्तेमाल कर पाओगे। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा मोबाइल फ़ोन यहाँ पर जो है दिखाई दे रहा है Realme C3 और उसका जो स्टोरेज है वो ओपन हो गया है। अब हम जो है इसे डबल क्लिक करके ओपन करेंगे और अपने मोबाइल फ़ोन में जहाँ पर भी फ़ोटो हमने रखी है, अगर आपने जो है मोबाइल के कैमरे से फ़ोटो खींची है तो वो DCIM folder में होती है, इतना आपको ध्यान देना है। और अगर आपने जो है अपने मोबाइल फ़ोन में कोई फ़ोटो डाउनलोड किया है तो वो डाउनलोड वाले फोल्डर में होगा। तो आपका मोबाइल है, आपको ज़रूर पता होगा कि किस फोल्डर में आपने फ़ोटो रखी है। आप उस फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। इसके बाद सारी की सारी जो फोटो है वो दिखाई देंगी। अब आप जो है यहाँ से जिस भी फोटो को अपने कंप्यूटर में लेके जाना चाहते हैं उस फोटो को सिलेक्ट करिए। जैसे कि मैं अमिताभ बच्चन जी की जो फोटो है इसे लेके जाना चाहता हूँ तो मैं इसे सिलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद जो है कंट्रोल सी से हम कॉपी करेंगे। कंट्रोल बटन दबाइए, सी बटन दबाइए, कॉपी हो जाएगा। या फिर इस फोटो पर माउस का राइट क्लिक करिए, राइट बटन। इसके बाद यहाँ पर भी आपको कॉपी का बटन मिलेगा, कॉपी कर लीजिए। अब आप जो है यहाँ से इसे मिनिमाइज कर दीजिए। अब आपको अपने कंप्यूटर में इस फोटो को कहाँ पर रखना है सबसे पहले आप वो फोल्डर बताइए। तो मैं डेस्कटॉप पर ही रख लेता हूँ। माउस का राइट क्लिक करेंगे हम डेस्कटॉप पर, न्यू पे जाएंगे और फोल्डर पर क्लिक करके एक नया फोल्डर बना लेंगे जिसका नाम मैं डाल देता हूँ मोबाइल। ठीक है, मैंने मोबाइल ही डाल दिया। इसे जो है डबल क्लिक करके ओपन करेंगे और जो हमने फ़ोटो अभी कॉपी की है अमिताभ बच्चन जी की, उसी को जो है यहाँ पर ओपन करने के बाद माउस का राइट क्लिक करके पेस्ट पर क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पर पेस्ट का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए या फिर इसकी शॉर्टकट बताया गया है कंट्रोल बटन के साथ we button को दबाइएगा तो पेस्ट हो जाएगा। तो देखिए वो फोटो आ गई है। इसे बड़ा करके देखने के लिए व्यू पर क्लिक करिए, लार्ज आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा तो देखिए अमिताभ बच्चन जी की फ़ोटो आ गई है। जिस तरीके से हमने एक फ़ोटो को अपने computer में रखा है उसी तरीके से आप बहुत सारी फ़ोटो को जो है अपने computer में रख सकते हैं, डाल सकते हैं। अब अगर आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन को computer से हटा भी देते हैं तो भी जो है वो फ़ोटो आपके computer में रहेगी। मैं वो भी दिखा देता हूँ। हम यहाँ से बैक आ जाते हैं और मैं अपने मोबाइल फ़ोन को जो है यहाँ से जो हमने डेटा केबल लगाया है उसे हटा देता हूँ। डेटा केबल को हटाने के बाद जो है मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। This PC open करेंगे, देखिए यहाँ पर मोबाइल फ़ोन नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन हमने कहाँ पर फ़ोटो रखी थी, डेस्कटॉप पर, और किस नाम से फोल्डर बनाया था, मोबाइल नाम से। तो देखिए मोबाइल नाम का फोल्डर है और उसके अंदर फ़ोटो भी है। भेजने का एक और तरीका है। सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन को कनेक्ट करिए और मोबाइल फ़ोन का जो स्टोरेज है उसे ओपन करिए और उस फोल्डर को ओपन करिए जहां पर आपने फ़ोटो रखी है। ओपन करने के बाद आप ऊपर की साइड में ध्यान दीजिएगा, ये हमारा पहला टैब खुला है और ये मोबाइल वाला टैब खुला है, आप देख सकते हो। और ये जो प्लस वाला आइकन दिखाई दे रहा है इस पर हमें क्लिक करना है, एक नया टैब खुलेगा और दूसरे वाले टैब में हमें कंप्यूटर वाला फोल्डर ओपन करना है। कंप्यूटर वाला फोल्डर हमने कहाँ बनाया था, डेस्कटॉप पर और मोबाइल के नाम से। तो देखिए ये हमारा कंप्यूटर का फोल्डर खुला है और ये मोबाइल का फोल्डर खुला है। मोबाइल में से हमें कंप्यूटर में फ़ोटो को लेके जाना है तो हम क्या काम करेंगे, जो फोटो को लेके जाना है उस फोटो को हम जो है सेलेक्ट कर लेंगे। शिफ्ट बटन दबा के भी आप इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हो और कंट्रोल बटन दबा करके एक एक फोटो को सेलेक्ट कर पाओगे। जितनी आपको फोटो लेके जानी है उतनी फोटो सेलेक्ट करने के बाद माउस का लेफ्ट बटन दबाइए और इस तरीके से ले जा करके दूसरे वाले टैब पर पहले ले जाइए, माउस को छोड़ना नहीं है। इसके बाद जो है आपको थोड़ा सा नीचे आकर के यहाँ पर छोड़ना है। तो देखिए वो वाली जो फ़ोटो थी ये सब, और वो जो है हमारे कंप्यूटर वाले फोल्डर में जो है मोबाइल का जो फोल्डर है उसके अंदर आ गई है। इस तरीके से भी जो है आप अपने मोबाइल की फ़ोटो को, वीडियो, फाइल, कुछ भी जो कुछ भी आप अपने कंप्यूटर के अंदर डालना चाहो डाल सकते हो। एक चीज़ का आपको ध्यान देना है कि ये जो टैब वाला ऑप्शन है ना, ये विंडोज़ 11 में काम करता है। अगर आपके कंप्यूटर लैपटॉप में विंडोज़ 11 डला हुआ है तो ये टैब वाला ऑप्शन जो है आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप जो है विंडोज़ 10 या फिर उससे नीचे का वर्जन इस्तेमाल करते हैं तो उसमें जो है आपको टैब वाला ऑप्शन नहीं मिलेगा, उसमें आपको पहला ही तरीका अपनाना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को LIKE, SHARE, SUBSCRIBE करिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।